श्रद्धा हत्याकांड मामले के आरोपी आफताब अमीन पूनावाला की आज Delhi की Saket court में पेशी हुई। आफताब अमीन पूनावाला को वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए पेश किया गया। आफताब की पेशी पुलिस रिमांड बढ़ाने को लेकर थी, जिसे अदालत ने स्वीकार कर लिया। Saket court ने आफताब को पाँच दिन की पुलिस रिमांड में भेज दिया है। हालांकि Delhi पुलिस ने दस दिन की रिमांड मांगी थी। Delhi पुलिस की नार्को टेस्ट कराने की एप्लीकेशन पर भी कोर्ट में सुनवाई हुई। आफताब ने नार्को टेस्ट के लिए हामी भर दी है। आफताब की पेशी से पहले Saket court में वकीलों ने प्रदर्शन किया और श्रद्धा के हत्यारे को फांसी देने की मांग की। मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट अविरल शुक्ला ने कहा कि पुलिस द्वारा प्रस्तुत आवेदन के अनुसार आरोपी को उपद्रवियों और धार्मिक समूहों से धमकी का सामना करना पड़ रहा है। इससे पहले न्यायाधीश ने आवेदन को स्वीकार करते हुए कहा कि मुझे मामले की संवेदनशीलता और मीडिया कवरेज के बारे में जानकारी है। मुझे ये भी पता है कि लोग इस मामले पर ध्यान लगाए हुए हैं। पुलिस के अनुसार पूनावाला ने अपनी लिव इन पार्टनर श्रद्धा वालकर की गत अठारह मई की शाम को कथित तौर पर गला घोंटकर हत्या कर दी थी और उसके शव के पैंतीस टुकड़े कर दिए, जिन्हें उसने दक्षिण Delhi के मेहरौली में अपने आवास पर लगभग तीन सप्ताह तक तीन सौ लीटर के फ्रिज में रखा तथा कई दिनों तक विभिन्न हिस्सों में फेंकता रहा।